हेलो एवरीवन, आज हम सातवीं क्लास की विज्ञान की कार्य पुस्तिका में अध्याय ग्यारह हैं, जंतुओं और पादपों में परिवहन में दिए गए प्रश्नों को अच्छे से हल करना सीखेंगे। सभी बच्चे वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरी देखें और अगर आप अभी तक चैनल का हिस्सा नहीं बने हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगती है तो इसे लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो देखिए एक बार शुरुआत करते हैं, अध्याय ग्यारह है जंतुओं और पादपों में परिवहन। और यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन नंबर एक, क्या तुमने कभी सोचा है कि खून यानी कि रक्त पूरे शरीर में कैसे पहुँचता है? तो इसमें हम लिखेंगे कि हमारे शरीर में रक्त के परिवहन के लिए रक्त परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, जिसमें दो प्रकार की रक्त वाहिनियाँ होती है। धमनी पूरे शरीर में रक्त पहुंचाती है। अब आगे है कि अपने शरीर में खून नलियों को ढूंढो, किन किन अंगों में ये नलियां देखी जा सकती हैं। तो इसमें है कि इन नलिकाओं को संपूर्ण शरीर में देखा जा सकता है। अब आगे यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन है इसमें कि रक्त क्या होता है। रक्त यानी कि बच्चों खून जो है रक्त, रक्त का तरल भाग प्लाज्मा, जिसमें तीन प्रकार की कोशिकाएं होती हैं। उसमें एक है लाल रक्त कोशिकाएं, दूसरी है श्वेत रक्त कोशिकाएं और तीसरी है प्लेटलेट्स होती हैं। सोचकर बताओ, यदि रक्त में निम्न चीज़ें ना हो तो क्या होगा, यानी नीचे दी गई चीज़ें ना हो। जैसे पहली है लाल रक्त कोशिकाएं, अगर लाल रक्त कोशिकाएं नहीं है तो ऑक्सीजन का परिवहन सभी भागों में नहीं हो पाएगा। ये लाल रक्त कोशिकाएं हैं जो हमारे शरीर में के सभी भागों में ऑक्सीजन भेजती है। दूसरा है श्वेत रक्त कोशिकाएं, अगर ये ना हो तो रोग प्रतिरोधक क्षमता जो है वो घट जाएगी और हम बीमार जल्दी हो जाएंगे। और यहाँ पर आगे नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें कि प्लेटलेट्स ना हो तो, प्लेटलेट्स ना हो तो रक्त का थक्का नहीं बनेगा और जब चोट लगेगी तो खून बहता रहेगा। ठीक है, अब आगे यहाँ पर है नेक्स्ट क्वेश्चन कि नीचे मनुष्य के हृदय का चित्र बना हुआ है, इसके विभिन्न भागों को नामांकित करो। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, ये है हृदय का चित्र और इसमें जो है अलग-अलग भाग हैं। जैसे कि यहाँ पर ये है महाशिरा, यहाँ पर इसमें है ये दाया आलिंद, ये इस साइड ये बायां आलिंद है, बायां आलिंद से ऊपर यहाँ पर ये है फुफ्फुस शिरा और इससे ऊपर ये फुफ्फुस धमनी है। उसके साथ ही यहाँ पर जो ये पार्ट आपको नज़र आ रहा है, इसमें कक्षों के बीच विभाजन दीवार है और ये है यहाँ पर दायां नील और ये है बायां नील।
अब आगे है ब पार्ट और इसमें है कि हृदय में ऑक्सीजन समृद्ध रक्त व कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त परस्पर ना मिल जाए, इसके लिए क्या व्यवस्था है? तो इसके लिए जो है कक्षों के बीच विभाजन दीवार है। आगे है यहाँ पर स, और इसमें है कि फुफ्फुस धमनी कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को हृदय में, हृदय से ले जाने का कार्य करती है, फिर भी इसे धमनी क्यों कहते हैं? तो इसमें इसके क्वेश्चन के आंसर में यहाँ पर ये देखिए, ऐसे कर लेती हूँ, पूरा क्वेश्चन अच्छे से दिख जाएगा। इसमें है कि फुफ्फुस धमनी हृदय के दाहिने भाग से विऑक्सीकृत रक्त फेफड़ों में ले जाती है। नेक्स्ट है कि नीचे रक्त परिसंचरण का रेखा चित्र बना हुआ है, इसमें तीर के निशान द्वारा रक्त के प्रवाह की दिशा बताई गई है। तो यहाँ पर देखिए बच्चों, ये है हृदय, यहाँ पर जो ये दिखाया गया है ये मनुष्य का हृदय है और यहाँ पर आपको तीर के समान ऐसे तीर नजर आ रहे हैं। यहाँ से इस तरह से हृदय में से जो रक्त जाता है वो यहाँ पर दिखाया गया है। तो अब इससे रिलेटेड कुछ नीचे क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन है कि अब तीर के निशानों की सहायता लेकर लिखो कि रक्त का प्रवाह पूरे शरीर में कैसे होता है। तो इसके लिए क्या है कि सबसे पहले जो रक्त है हृदय में होता है और ऑक्सीजन उसके अंदर, खून रक्त के अंदर यानी कि ऑक्सीजन मिलती है और शुद्ध रक्त जो है वो धमनियों के द्वारा केशिकाओं में चला जाता है। केशिकाओं में जाने के बाद रक्त जो है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो है मिल जाती है, सी ओ टू मिलती है और ये अशुद्ध रक्त उनमें से जो अशुद्ध रक्त होता है जिसके अंदर कार्बन डाइऑक्साइड मिली हुई होती है वो हमारी शिराओं में आता है, शिराओं से फिर हृदय में चला जाता है और फिर हृदय में वही गतिविधि दोबारा से फिर हो जाती है। हृदय में जो है ऑक्सीजन मिला हुआ जो है रक्त जो है वो शुद्ध रक्त धमनियों के थ्रू चला जाता है केशिकाओं में और ये प्रोसेस ऐसे ही घूमती रहती है। तो इस तरह से रक्त का प्रवाह हमारे पूरे शरीर में होता रहता है। आगे है यहाँ पर गतिविधि एक और इसमें है छठा क्वेश्चन कि अपने किसी साथी की छाती की बाईं तरफ कान लगाकर सुनो, क्या तुम्हें कोई आवाज़ सुनाई दी? अब ये आपको करके देखना है बच्चों। यह हृदय की धड़कनों की आवाज़ है। तुम अपनी व अपने साथियों की प्रति मिनट हृदय की धड़कन को गिनो, व नीचे बनी सारणी को भरो और नीचे लिखे प्रश्नों के उत्तर दो।
तो यहाँ पर ये सारणी आपको कंप्लीट करनी है। मैंने वैसे ही ये नाम लिख दिए गए हैं, आपको अपने दोस्तों के नाम लिखने हैं। यहाँ पर अपने साथी का नाम, जैसे यहाँ नवीन लिखा, विराम की अवस्था में धड़कन की जो है उसकी प्रति मिनट बेहतर थी, लेकिन जब दौड़ता है तो फिर धमनी अपने आप जो है धड़कन जो है हृदय की धड़कन तेज़ हो जाती है, तो उस टाइम उसकी धमनियों की जो है ये धड़कन जो है वो हृदय की धड़कन 120 मिली, एक मिनट में 120। इसी तरह अंजलि का जब हमने मापा तो इनकी हृदय की धड़कन एक मिनट में 70 थी, लेकिन दौड़ने के पश्चात 123 हो गई। तो इस तरह से सारणी आपको अपने आप ही जो है वो लिखनी है, अपने दोस्तों के नाम और उनका खुद आपको ये करके देखना फिर लिखना है। इसी तरह से आगे है यहाँ पर कि किसी व्यक्ति का हृदय एक मिनट में औसतन कितनी बार धड़कता है, तो ये एक बार एक मिनट में जो है औसतन बहत्तर से अठहत्तर बार या बहत्तर से अस्सी बार जो है वो धड़कता है। अब यहाँ पर आगे नेक्स्ट ब में है कि दौड़ने के पूर्व और दौड़ने के बाद गिनने पर हृदय की धड़कन की संख्या में क्या बदलाव आया, तो दौड़ने के बाद हृदय की धड़कन की संख्या ज़्यादा बढ़ जाती है। अब आगे है यहाँ पर स क्वेश्चन, और इसमें है क्या हमारी धड़कन की संख्या हमारे मन की स्थिति, गुस्से में, अधिक खुशी में आदि के अनुसार बदलती है? हाँ, तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो हमारी हृदय की धड़कन की संख्या जो है वो बढ़ती घटती रहती है, तो बदलती रहती है, ठीक है। अब आगे यहाँ है सातवां क्वेश्चन कि रिक्त स्थान भरो। सांस के द्वारा फेफड़ों में आने वाली हवा में O2 यानी कि ऑक्सीजन अधिक होती है और CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है। सांस के द्वारा फेफड़ों से बाहर जाने वाली हवा में बाहर की हवा की अपेक्षा CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड अधिक होती है और ऑक्सीजन कम होती है। तो ध्यान में से समझिए बच्चों, जब हम सांस लेते हैं तो फेफड़े के द्वारा हमारे अंदर हवा जाती है और उस हवा में ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा होती है, कार्बन डाइऑक्साइड कम होती है। लेकिन जब हम सांस छोड़ते हैं और फेफड़ों के द्वारा जो हवा बाहर निकलती है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होती है और ऑक्सीजन कम होती है। आगे है कार्बन डाइऑक्साइड मिला हुआ रक्त शिराओं के द्वारा विभिन्न अंगों से हृदय में आता है और ऑक्सीजन मिला हुआ रक्त धमनी के द्वारा हृदय से विभिन्न अंगों को जाता है। जैसे मैंने ऊपर आपको समझाया था वो यही प्रोसेस थी। और आगे है अब गतिविधि दो कि अपने इसमें क्वेश्चन है कि अपने बाएं हाथ से अपनी दाईं भुजा को कोहनी के ऊपर कसकर पकड़ो, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है। तो यहाँ पर देखिए ये भुजा है और यहाँ से देखिए इसको बिल्कुल कसकर पकड़ा गया है, आपको दिखाई दे रहे होगा यहाँ पर। तो अब इसने कहा है कि यहाँ जब हम इनको कसकर पकड़ेंगे तो क्या होता है? क्या उस पर कोई नलियाँ उभरी हुई दिखाई देती है? हाँ, तो यहाँ पर जब आप देखेंगे हाथ पर, यहाँ पर नलियाँ उभरी हुई नज़र आएंगी। अब इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन नलियों को किस नाम से जाना जाता है? तो इन्हें रक्त वाहिकाएं कहा जाता है। आगे है यहाँ पर नौवां क्वेश्चन कि तुमने देखा होगा कि डॉक्टर या वैद्य मरीज की नाड़ी देखते हैं। आओ हम भी नाड़ी की जांच करने का प्रयास करें। घड़ी की सहायता से पता करो कि नाड़ी की धड़कन एक मिनट में कितनी बार होती है। धड़कन की संख्या को अपनी कॉपी में लिखो। तो यहाँ पर देखिए धड़कन देखने का तरीका बताया गया है इस तरह से, और यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे ये दो उंगलियों से जो है ये धड़कन को देखा जा रहा है और इसमें देखा है कि बेहतर बार जो है वो एक मिनट में धड़क रही है। यहाँ पर धड़कन एक मिनट में नाड़ी की धड़कन बेहतर बार हुई है। अब यहाँ पर है ब क्वेश्चन कि शरीर के उन अन्य भागों को ढूंढो जिनमें तुम नाड़ी की धड़कन को महसूस कर सकते हो, इन अंगों की सूची बनाओ। तो इसमें है हाथ व हृदय में हम नाड़ी की धड़कन को महसूस कर सकते हैं। क्या नाड़ी की धड़कन और हृदय की धड़कन की संख्या में कोई समानता है? हाँ, समानता होती है। आगे यहाँ पर दसवां क्वेश्चन है कि हम जो भोजन करते हैं वह तो पेट में जाता है, फिर हमारे शरीर के सभी भागों तक भोजन कैसे पहुँचता है? तो इसमें है कि रक्त वह तरल पदार्थ है जो रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होता है। यह पाचित भोजन को क्षुद्रांत्र यानी कि छोटी आंत से शरीर के सभी भागों तक पहुंचाता है। इसी तरह ग्यारहवां क्वेश्चन यहाँ पर आ जाता है इसमें कि इसी तरह हम सांस लेते हैं तो हवा फेफड़ों में इकट्ठी होती है, पर क्या तुम बता सकते हो कि हमारे शरीर की सभी कोशिकाओं को ऑक्सीजन कैसे मिलती है? तो ऑक्सीजन जो है वो धमनी में बह रहे ऑक्सीकृत रुधिर से मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सही गलत का निशान लगाओ और गलत कथनों को सही करके लिखो। हृदय का बायां भाग कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को एकत्रित करता है, तो नहीं, ये गलत है, इसे क्रॉस करेंगे। जो है बायां भाग की जगह, यहाँ ये बायां भाग है, इसकी जगह दायां आएगा कि हृदय का दायां भाग कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध रक्त को एकत्रित करता है। ऐसे यहाँ पर आपको पूरा लिख देना है, ये बायां की जगह दायां लिखना है, बस अंतर इतना करना है। आगे की धमनियां शरीर के विभिन्न भागों में रक्त को हृदय में तक ले जाती हैं, तो ये भी गलत है। सिराएं ले जाती, धमनी की जगह सिराएं आ जाएगा कि सिराएं शरीर के विभिन्न भागों से रक्त को हृदय तक ले जाती हैं। पौधों में जल अवशोषण का कार्य पत्तियां करती हैं, ये भी गलत है। इसमें पत्तियां नहीं करती, जड़ करती हैं, यानी जड़ों के द्वारा जल को अवशोषित किया जाता है। आगे है कि हृदय थक जाने पर आराम कर सकता है, तो ये भी गलत है। हृदय कभी भी आराम नहीं करता है। हृदय को आराम कब मिलता है? जब आदमी मर जाता है। तो हृदय थक जाने पर आराम नहीं करता है।
नहीं कर सकता है, ऐसे लिखोगे आप। आगे है यहाँ गतिविधि चार। पानी से भरे दो गिलास लो। अब एक गिलास में कुछ बूंदे लाल स्याही की डालो, जिससे पानी रंगीन हो जाए। अब कोमल तने वाला छोटा पौधा जड़ सहित सावधानी पूर्वक उखाड़ो, उसकी जड़ें पानी से धोकर साफ कर लो। इस पौधे को रंगीन पानी वाले गिलास में सीधा खड़ा करो। अब इस गिलास को पौधे सहित धूप में रख दो। दो घंटे पश्चात पौधे का अवलोकन करो। तो यहाँ पर देखिए ये गिलास लिया गया है और ये लाल स्याही से युक्त पानी है। ये पौधा है, आ, इसको साफ कर दिया गया है पानी में, आ, पानी डाला गया है, पौधा है, इसकी पत्तियां हैं, तना है, यहाँ से जड़ है। अब इसको लाल स्याही वाले पानी में डाला गया है। तो अब ये कहता है इसको धूप में रखने के बाद अवलोकन करो कि क्या होता है। तो अब हम क्या देखेंगे कि इसमें गतिविधि है कि गतिविधि के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दो। क्या स्याही वाले पानी में रखे पौधे के पत्तों की शिराएं लाल हो गई है? हाँ जी हाँ, पौधे के पत्तों की शिराएं जो है वो लाल हो जाती है, हम यही देखेंगे। तो लाल रंग का पानी पौधों की पत्तियों तक कैसे पहुंचा? ये जाइलम से पहुंचा, जाइलम के द्वारा। अब यहाँ पर आएगा गतिविधि चार और इसमें है अपनी पाठ्य पुस्तक के क्रियाकलाप 11.3 में बताए अनुसार तुम खुद प्रयोग करके देखो। तुम आलू की जगह कच्चा पपीता या कद्दू का इस्तेमाल भी कर सकते हो और शक्कर की जगह नमक का घोल ले सकते हो। रमेश ने आलू में गड्ढा बनाकर उसमें शक्कर का घोल लिया तो गड्ढे में रखे घोल का स्तर बढ़ गया। इस प्रयोग से उसने निष्कर्ष निकाला कि कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की ओर पानी जाता है। क्वेश्चन यहाँ दिया है कि विचार करो कि अगर कटोरी में शक्कर का घोल ले लिया जाए और आलू में पानी रखा जाए तो क्या होगा? तो आलू में पानी का स्तर कम होगा। इसी तरह यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इस आधार पर तुम बताओ कि अगर जड़ों की कोशिकाओं में मिट्टी की तुलना में घोल की सांद्रता अधिक है तो क्या होगा? तो जल कम सांद्रता से अधिक सांद्रता की तरफ अर्थात जड़ की तरफ आएगा। अब यहाँ पर पंद्रहवां क्वेश्चन है इसमें कि मानव उत्सर्जन तंत्र के विभिन्न अंगों को नामांकित करो। तो इसमें यहाँ पर देखिए ये है वृक्क, यहाँ महाधमनी है, ये महाशिरा है, ये मूत्रवाहिनी, मूत्राशय और ये है मूत्र रुद्र। अब आगे है यहाँ पर ब पार्ट इसका कि त्वचा उत्सर्जन तंत्र का कार्य किस प्रकार करती है। तो इसमें है कि पसीने के साथ अपशिष्ट पदार्थ त्वचा में रोम छिद्रों से बाहर निकालना, यानी कि पसीने के साथ जो है अपशिष्ट जो पदार्थ त्वचा में है वो त्वचा जो है वो रोम छिद्रों से उनको बाहर निकाल देती है। तो बच्चों आज ये पाठ यहीं पर ख़त्म हो जाता है। नेक्स्ट पार्ट में मैं फिर आपके लिए जो है नेक्स्ट पार्ट के लिए नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। तो हम फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।